आलोक जी, अखिलेश यादव को बुलाने का जब जब प्रश्न पूछा जा रहा है या जब जब इसकी चर्चा हो रही है तब तब उनके नेताओं के बयान निकल कर आ रहे हैं। आज ही का ताजा बयान है स्वामी प्रसाद मौर्य का, वो तो हिंदू धर्म को धंधा और धोखा कह रहे हैं।
मैं उसको आइसोलेशन में नहीं देख रहा हूं, मैं ये देख रहा हूं कि इंडिया अलायंस ने अपनी सेकंड लाइन लीडरशिप को इस काम में लगा रखा है। उसका एक टाइम टेबल भी ऐसा बनाया है कि यह विषय लगातार उठता रहे। तमिलनाडु के मुख्यमंत्री के बेटे और धर्मादा मंत्री, हिंदू धर्मादा बोर्ड, उसके मंत्री की उपस्थिति में कहते हैं कि सनातन प्लेग है, सनातन डेंगू है, और फिर वो कहते हैं कि हम इससे केवल लड़ेंगे नहीं, समाप्त करेंगे। कांग्रेस अध्यक्ष के बेटे जो मंत्रिमंडल के सदस्य हैं वह समर्थन करते हैं। लालू जी की पार्टी के जो उच्च शिक्षा मंत्री हैं वो समर्थन करते हैं। मैं समझता हूं कि वोटों की राजनीति में सनातन और हिंदुत्व, इसको सेकंड लाइन लीडरशिप से लगातार गाली दिलवाना और इस कारण से इस तरीके से जो माइनॉरिटीज है उनका एक एक मुश्त वोट एक प्राप्त करना, ये ये षड्यंत्र है। और इस षड्यंत्र में स्वामी प्रसाद मौर्य ये भी एक मोहरा बने हुए हैं। समाजवादी पार्टी और इंडिया अलायंस ये समूह रूप से इसका जिम्मेवार है।
हम्म आलोक जी, वो तो प्रधानमंत्री के बयान को कोट कर रहे हैं, मोहन भागवत के बयान को कोट कर रहे हैं, कह रहे हैं ये लोग भी तो कह चुके हैं कि हिंदू धर्म एक प्रैक्टिस है, मैंने धोखा कह दिया तो क्यों बवाल।
हिंदू धर्म जीवन पद्धति है, ये कहना तो धोखा नहीं होता। एक बात तो निश्चित ही है, हम भी कहते हैं, केवल वही नहीं कहते हैं कि एक पुस्तक और एक मसीहा, ऐसा हिंदू धर्म नहीं है। अगर कोई निर्गुण को माने और मूर्ति को पूजे तो हिंदू, अगर मूर्ति को नहीं माने गुणों को पूजे तो हिंदू, निर्गुण निराकार को पूजे तो हिंदू, इन इन तीनों को छोड़ के ईश्वर को न माने तो हिंदू, अद्वैत को माने तो, द्वैत को माने तो, विशिष्टाद्वैत को माने। इसलिए अपने अपनी क्षमता के अनुसार, अपनी अपनी स्थिति के अनुसार अपना रास्ता सब लोग चुनते हैं और जब तक वो उस रास्ते पर ईमानदारी से चल रहे वह हिंदू हैं। इसलिए इस मायने में सुप्रीम कोर्ट ने कहा, इस मायने में मोहन भागवत जी ने कहा कि हिंदू धर्म एक जीवन पद्धति है और भारत की संस्कृति में जो जीवन मूल्य बने हैं उनको जीने वाले सब व्यक्ति हिंदू हैं। पर इसमें से ये अर्थ कहाँ से निकलता है कि इसमें से किसी ने उसको धोखा या धंधा कहा है? मैं तो कहूंगा कि विरोध करने का भी एक धंधा है।
और मैं ये भी कहूँगा कि हिंदू समाज इसको बहुत सावधानी से देख रहा है और इसका सामाजिक और राजनीतिक तौर पर उत्तर देने की सामर्थ्य आज के जागृत हिंदू समाज में है।
तो आल... जी। आलोक जी, पार्टी तो किनारा कर रही है स्वामी प्रसाद मौर्य से, कह रही है उनके निजी विचार हो सकते हैं, पार्टी के अध्यक्ष यानी अखिलेश यादव या बाकी जो लोग हैं वो इसका समर्थन नहीं करते हैं।
जिन्होंने इसका, इससे डिस्टेंस किया है, खंडन नहीं किया, डिस्टेंस किया है, वो पार्टी के अध्यक्ष नहीं है। और पार्टी के अध्यक्ष, उन्होंने पहले कहा था कि लोगों को इस तरह के बयान नहीं देने चाहिए। अगर वास्तव में ये बयान समाजवादी पार्टी इनसे अलग होना चाहती है तो मौर्य पर कार्रवाई क्यों नहीं की? पिछली बार जब मौर्य ने रामचरितमानस जलाया था, उसके तुरंत बाद उनको पार्टी में एक सीनियर पोजीशन क्यों घोषित की गई? और उनकी पदोन्नति, ये तो इसी बात का पुरस्कार था कि उन्होंने मानस को जलाने का प्रयत्न किया था। इसलिए उनके एक्शन डिंपल यादव जी के बयान से मेल नहीं खाते और डिंपल यादव जी का बयान पार्टी के अध्यक्ष का बयान नहीं माना जाता है और केवल बयान से काम नहीं चलता है, कार्रवाई भी करना पड़ता है।
जिनके अध्यक्ष को आप बुला रहे हैं अखिलेश यादव, उन्हीं की पार्टी के सांसद हैं संभल से शफीकुर रहमान बर्क। आज ही का उनका बयान है, कह रहे हैं तो इंसानियत को मारकर ताकत के दम पर ram mandir बनाया जा रहा है, बाबरी मस्जिद को शहीद करके ram mandir बनाया जा रहा है, मैं तो कभी ayodhya नहीं जाऊंगा।
उनकी इच्छा है वो ना आए, पर मैं उनसे पूछना चाहता हूं कि क्या बाबरी मस्जिद लोकतांत्रिक तरीके से लोगों की राय शुमारी करके तब बनाई गई थी? क्या वो एक पाशविक काम नहीं था? मंदिर के खंडहरों पर बनाना और मूर्तियों को फर्श के मसाले में डालना, ये क्या निरंतर हिंदू को अपमानित करने की बात नहीं थी? पर मैं शफीक, मैं उस पर क्यों चर्चा करूं? सुप्रीम कोर्ट ने जिन लोगों का बाबरी मस्जिद पर अधिकार बनता था उनको जगह देने के लिए कहा, उनको जगह मिली, उन्होंने ली, उन्होंने मस्जिद बनाना तय किया, उसके नक्शे भी दाखिल कर दिए हैं। इसलिए एक आम मुसलमान उसने सुप्रीम कोर्ट के निर्णय को स्वीकार किया है। कुछ नेता जो विघ्न संतोषी हैं वो ऐसा बोलते रहते हैं जिससे भारतीय समाज की एकता में फूट पड़ी रहे या उनकी राजनीतिक रोटी का दांव है, मैं उससे सहमत नहीं हूं।
हम्म।